तो चलिए मैं आ गई हूं फिर बेंटो केक सीरीज का अगला केक लेके तो चलिए बनाते हैं केक अपना तो यह लीची फ्लेवर का केक है तो इसलिए मैंने पानी में लीची क्रश मिलाके इसको रख लिया है तो अब एक केक बोर्ड रखेंगे टर्न टेबल पर और यह भी मैं यह 3.2 इंच के मोल्ड में बेक किया उपर की लेर निकाल लेंगे इसको दो लेर में कट कर लेंगे अब बोर्ड पर थोड़ी सी क्रीम लगानी है अब पहली लेर रखेंगे इसको मॉइस्ट करेंगे इस पर अच्छे से क्रीम लगाएंगे एक चिमच लीची क्रश डालेंगे हम लीची का सीजन आ रहा है तो फ्रेश लीची भी आप इसमें काट करके डाल सकते हैं या लीची की फिलिंग बना के डाल सकते हैं और इसके उपर दूसरी लेयर रखेंगे इसको भी मॉइस्ट करेंगे अब इसकी हम कोटिंग कर लेंगे लीची का सीजन आ रहा है तो जब लीची का सीजन आ जाएगा तो मैं उसके फिलिंग की रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी और इसको ऐसे इस क्रैपर घुमा के अच्छे से इसकी फिनिशिंग करेंगे लीची का क्रेश बनाना किसको किसको सीखना है लीज कमेंट करके बताईएगा तो अगली वीडियो मेरी कुकिंग से रिलेटेड आने वाली है तो प्लीज उसको भी वाच कीजिएगा और सपोर्ट कीजिएगा और इसको ऐसे घुमा के हम क्लीन कर लेंगे अच्छी तरह से इसको फिनिशिंग देंगे अच्छी केक में आप अच्छी दीजे चाहिए आपको 10 मिनट लग जाए 15 मिनट लग जाए बहुत अच्छे से फिनिशिंग देजिए अब यह मेरे अच्छे से हो गई है इसकी फिनिशिंग अब इसके उपर हम टेक्स्चर देंगे बस इसको कुछ नहीं करना है इस तरह से इस पर पैलेट नाइफ रखना है और टर्न टेबल को रोटेट करना है नीचे भी इसी तरह से टेक्स्चर बनाएंगे अब इसके उपर डेकोरेशन करने के लिए यह रेड फूड कलर मिलाया है क्रीम में और इसको ज्यादा नहीं मिक्स करना कंप्लीट रेड नहीं बनाना है थोड़ा थोड़ा वाइट इसके अंदर दिखना चाहिए शेड रहना चाहिए यह छोटा वाला स्टार नौजल है इसको हम पाइपिन बैंग में लगा लेंगे और इसमें क्रीम हम फिल कर लेंगे अब इस पर हम छोटा छोटा रोजेट फ्लार गनाएंगे अगर आप लोगों को मेरा आइडिया मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज इसको लाइक कर दीजे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर दीजे और कमेंट जरूर कीजिए कमेंट में बताईए कि आपको कैसा लग रही है कुछ और जानना है तो वह भी बता सकते हैं अब इसके उपर हम ये ग्रीन क्रीम के क्रीम से इस तरह से इसकी डंडी बनाएंगे और यहां पर एक रिबन जासा बनाएंगे टाई करने के लिए जैसे एक बुके को टाइक किया जाता है और उसी क्रीम के पाइपिन बैक को मैंने वी कट दे दिया है और लीफ बना रही हूं और अभी तक अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया तो प्लीज जल्दी से जाके सब्स्राइब कर दीजिए और यह वाइट कलर की क्रीम से हम इसके चारो तरफ पर्ल वाले बॉर्डर बनाएंगे और नीचे की तरफ भी बना देंगे इसी तरह से प्लीज आप लोग सपोर्ट कीजिए आप लोग का सपोर्ट कीजिए आप लोग का सपोर्ट आप का लॉक्ति आपका लाइक करना शेर करना और शेकारणा हमें सपोर्ट करना है तो प्छीज हमें सपोर्ट कीजिए और हमें आगे तक लेके जाहिए और इस पर मैंने यह रोज गूल्ट कलर का छोटा वाला पर्ल है उसको ढाल दिया पूरे पर और थोड़ा सा इस पर हम सिल्वर स्प्रे कर देंगे एक प्यारी से अच्छी सी शाइन के लिए पर्ल वाले बॉडर पर सिल्वर स्प्रे करने से वो बहुत ही प्यारा लगता है और यह हमारा बूके वाला केक रेडी है तो फिर मिलेंगे कल एक नए आईडिया के साथ और हाँ नेक्स्ट वीडियो मेरी कुकिंग से रिलेटेड आएगी तो उसको भी वाच कीजिएगा सपोर्ट कीजिएगा ठैंक्स पर वाचिंग